नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर नामदेव तोगरे स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे इस चैनल पे। दोस्तों, हम लोग आज Graduate Aptitude Test के बारे में जानने वाले हैं, जिसका अभी अभी जो notification रिलीज हुआ है। दोस्तों, Graduate Aptitude Test यानी कि GATE एक राष्ट्रीय परीक्षा है, यानी नेशनल एग्जाम है, जो भारतीय वैज्ञानिक संस्था यानी आईआईएससी बेंगलोर और जो सात आईआईटीज है जैसे मुंबई, दिल्ली, गुवाहाटी, कानपुर, खड़गपुर, मद्रास और रुड़की इत्यादि इंस्टीट्यूट मिलके संयुक्त रूप से एग्जाम आयोजित की जाती है। जैसे मैंने पहले कहा था कि आईआईटीज और आईआईएससी बेंगलोर मिलकर ये एग्जाम कंडक्ट करते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि 2019 का जो GATEEXAM था वो आईआईटी मद्रास ने कंडक्ट किया था, 2020 का आईआईटी दिल्ली, और इस साल जो होने वाली है वो आईआईटी बॉम्बे कंडक्ट कर रहा है। तो अब हम लोग इसके मेन वेबसाइट पर जाके देखते हैं। जैसे ही हम लोग मेन वेबसाइट पे आते हैं, ये वेबसाइट याद रखना gate dot I I T B dot A C dot in, ये मेन GATE की वेबसाइट है 2021 के लिए। यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे होम है, GATE हाईलाइट्स है, इंपॉर्टेंट डेट्स है, GATE पेपर्स है, मतलब जो पेपर्स, अ, 27 पेपर्स होने वाले हैं उसका डिटेल डिस्क्रिप्शन यहाँ पर हमें मिलेगा। इंफॉर्मेशन ब्राउचर है, प्री एग्जामिनेशन जो भी डिटेल्स लगने वाले हैं, हमें कैसे एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, जो पोस्टर अवेलेबल है, जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखेंगे हम लोग तो पोस्टर है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सिलेबस है, documents required for the filling form, fees, list of examination centre, cities जो भी है, और, अ, अर्लियर जो एग्जाम्स हुए हैं उसके क्वेश्चन पेपर और आंसर कीज भी अवेलेबल है, जिससे हमें, अ, आगे के लिए एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। अब हम थोड़ा GATE का जनरल इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। जैसे कि मैंने पहले कहा था कि ये एग्जाम्स आईआईटीज और आईआईएससी बेंगलोर मिलकर कंडक्ट करते हैं on behalf of National Coordination Board for the GATE, Department of Higher Education, Ministry of, uh, Education, Government of India. और ये जो एग्जाम है ये कंप्यूटर बेस्ड होती है, यानी कि ऑनलाइन एग्जाम होती है। यहाँ पर हम लोग ये देख सकते हैं कि GATE क्वालिफिकेशन क्यों जरूरी है। जैसे कि हम लोग यहाँ पर देखेंगे ये मैंडेटरी है हमें अगर कहीं एडमिशन लेना है या कहीं फाइनेंशियल असिस्टेंस पाना है, जैसे पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम और पीएचडी प्रोग्राम के लिए। इसके अलावा भी ये हमें स्कॉलरशिप प्रोवाइड करते हैं, असिस्टेंटशिप प्रोवाइड करते हैं अगर हम लोग, अ, कई इंस्टीट्यूट यानी कि आईआईटीज और अदर इंस्टीट्यूट है वहां पर अगर हम लोग एडमिशन लेते हैं। इसके अलावा GATE स्कोर यानी कि GATEEXAM पास होना बहुत ही जरूरी है। अगर हम लोग कई Public Sector Undertakings जो है, मैं लिस्ट आगे देने वाला हूं, आप वहां पर देख सकते हैं, जैसे ओएनजीसी है, भारत पेट्रोलियम है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम है, अ, डब्ल्यूसीएल है। इसमें अगर हमें, अ, जॉब करना है तो GATE स्कोर होना बहुत ज़रूरी है। और कई ऐसी सेंट्रल और स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां पर हमें पोस्ट ग्रेजुएट और पीएचडी प्रोग्राम के लिए GATE क्वालिफाइड होना बहुत ज़रूरी है।
जैसे मैंने पहले भी कहा था कि ये जो पेरेंट वेबसाइट है जहाँ पर मैंने ये हाईलाइट की है, आप देख सकते हो, ये वेबसाइट हमें हमेशा याद रखनी है जब तक हमारा रिजल्ट डिस्प्ले नहीं होता है, हमें GATE का क्वालिफिकेशन या स्कोर कार्ड नहीं मिलता है, तब तक हमें ये वेबसाइट याद रखनी है। अब हम GATE2021 का इन शॉर्ट इंफॉर्मेशन लेंगे, तो उसके लिए हमें पोस्टर देखना है। यहाँ पर नीचे पोस्टर दिया हुआ है, ये हम लोग देखेंगे, जिसमें एग्जाम से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दी है वो अवेलेबल है। यहाँ पर ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया है GATE EXAM के बारे में, ये तो हम लोग पहले भी देख चुके हैं। अब हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट है जो एलिजिबिलिटी यानी कि पात्रता जो है वो हम लोग देखेंगे। A candidate who is studying in third year और हायर ईयर, मतलब जो Bachelors Degree में थर्ड ईयर में पढ़ रहे हैं या फोर्थ ईयर, वो लोग भी एलिजिबल है एग्जाम देने के लिए। और जिन्होंने already government approved degree program in engineering, technology, architecture, science, commerce और आर्ट्स में जिसने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है वो लोग भी एलिजिबल है ये एग्जाम देने के लिए। यहाँ पर इसी पोस्टर में हमें जो भी 27 पेपर्स है, सब्जेक्ट्स है, वो हमें देखने को मिलेंगे, जैसे कि एरोस्पेस engineering है, एग्रीकल्चरल engineering है, ये पूरे पेपर्स के नाम यहाँ पर हमें दिखाई देंगे। और इसके अलावा दो पेपर जो इस बार ऐड हुए हैं वो है environmental science and engineering and humanities and social sciences, जो कि मुझे लगता है जो आर्ट्स के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है। ये दो सब्जेक्ट्स ऐड ऑन किए हैं, तो हमें इन इन चीज़ों पर भी ध्यान देना है। यहाँ पर डेट ऑफ एग्जामिनेशन भी दिए हैं जो कि 5, 6, 7, 12, 13 और 14 फरवरी 2021 में है। यहाँ पर नोट भी इम्पोर्टेंट दिया है, जैसे कि ये करंट सिचुएशन जो है कोविड की, उसके अलावा डेट्स में भी चेंज हो सकते, तो हमें भी अलर्ट रहना चाहिए और रेगुलरली वेबसाइट चेक करते रहना चाहिए। अगर हम एप्लीकेशन टाइमलाइन देखते हैं तो ओपनिंग जो होगी एप्लीकेशन फॉर्म भरने की वो होगी 14 सितंबर 2020। उसके बाद क्लोजिंग जो डेट है वो 30 सितंबर यानी 30 सितंबर 2020। मानो अगर हम लोग 30 सितंबर तक एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भर पाएंगे तो इन्होंने रजिस्ट्रेशन के लिए और एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए डेट सात दिन की एक्सटेंडेड भी दी है 7 अक्टूबर 2020, लेकिन यहाँ पर हमें लेट फीस भरनी पड़ेगी। और रिजल्ट अनाउंस होने की डेट है 22 मार्च 2021, यानी एग्जाम फरवरी में है तो रिजल्ट जो है मार्च में रिलीज होगा। अब हम देखेंगे कि एप्लीकेशन फीस कितनी है। यहाँ पर इन्होंने जेंडर और कैटेगरी वाइज डिफरेंशिएट किया है, जो कि female, S C, S T, P W D category के जो कैंडिडेट्स हैं उनको रेगुलर फीस जो है वो सात सौ पचास रुपये है। और अगर हम लोग लेट एडमिशन फॉर्म भरते हैं, रजिस्ट्रेशन और एडमिशन लेट करते हैं तो हमें बारह सौ पचास फीस लगेगी। और अदर कैंडिडेट जो भी है उनको पंद्रह सौ रुपये फीस लगेगी और लेट अगर हम लोग हो जाते हैं तो दो हज़ार रुपये फीस लगेगी।
तो दोस्तों ये था in short description about the GATE examination. यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर्स नहीं दिए हैं तो मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ कि एग्जामिनेशन सेंटर्स कौन से कौन से हैं। यहाँ पर हमें जोन के हिसाब से डिस्क्रिप्शन दिया है। आईआईएससी का अगर हम लोग कंसिडर करते हैं तो बेंगलोर जोन में बहुत सारी सिटीज़ हैं, उसके बाद महाराष्ट्र के बहुत सारे मेजर सिटीज़ है उनको भी दिया है, दिल्ली के मेजर सिटीज़ है, गुवाहाटी के मेजर सिटीज़ है, यानी कि थ्रू आउट इंडिया जो है हमें सेंटर्स मिलेंगे। इसके अलावा भी इंटरनेशनल सेंटर्स भी अवेलेबल है, जैसे जैसे कि इथोपिया, श्रीलंका, बांग्लादेश, यूएई, काठमांडू, सिंगापुर इत्यादि देशों में से भी कई स्टूडेंट्स एग्जाम देते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि इस वीडियो में मैंने जितनी भी जानकारी बताई है वो आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आपने जो भी करीबी दोस्त है, रिश्तेदार है, जो भी हायर स्टडीज परस्यू करना चाहते हैं या Public Sector अंडरटेकिंग में काम करना चाहते हैं तो उनके साथ share करना मत भूलिएगा। और इसके अलावा वीडियो को share, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसी से मुझे प्रेरणा मिलती है नए वीडियोस बनाने के लिए। Thank you so much.